हे गाइस देखो, एक ऐसा स्टॉक है जिसे मैं 10 बार आपको बोल सकता हूँ कि ये स्टॉक को आपको खरीदना चाहिए, मतलब जिसे खरीदने के लिए दुनिया पागल है। ये स्टॉक लगभग ज्वालामुखी की तरह काम करता है। जब ये फटता है ना तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमारे देश की बात तो छोड़ो, विदेश से भी लोग आते हैं माल खरीदने के लिए, और वो भी छोटा मोटा नहीं भाई, छोटा मोटा नहीं। आप खुद ही सोचो, मान लेते हैं भाई, एक एग्जाम्पल देता हूँ आपको कि मान लेते हैं ये है भाई कर्नाटका और ये है दिल्ली, अपोजिट, दोनों अपोजिट। अगर आप कर्नाटका से अगर दिल्ली में जा रहे हो कोई प्रोडक्ट लेने के लिए, मान लेते हैं कि आप क्या जाओगे, सौ दो सौ रुपये का सामान लेने जाओगे? नहीं, क्या जाओगे, पाँच हज़ार रुपये का सामान लेने जाओगे, दस हज़ार रुपये का, एक लाख का सामान लेने जाओगे, क्या लेने जाओगे? बड़ा लेने जाओगे, बल्क में लेने जाओगे। सोचो उसी तरीके से जब विदेश वाले हमारे देश में आता है माल खरीदने, तो क्या वो छोटा मोटा माल खरीद के लेके जाएँगे? ना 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 ना, ऐसी गलती तो कोई नहीं करेगा भाई, मुझे लगता है। सही है, आप दिल्ली से जा रहे हो कर्नाटका या कर्नाटका से जा रहे हो दिल्ली, वो भी केवल हंड्रेड टू हंड्रेड रुपीज़ बचाने के लिए, तो भाई ये तो मैं आपको बोलूँगा एक फुलिशनेस है। तो ये एक ऐसा स्टॉक है ना जो बाहर से लोग आते हैं खरीदने के लिए, तो फिर हम क्यों नहीं खरीद सकते जो हमारे बगल में ही है, जो हमारे घर के बगल में ही है, तो क्यों हम बैठे बैठे देखे भाई। सही है, तो कुछ ऐसा ही स्टॉक बताना चाहता हूँ। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, तो ये देख सकते हैं मेरा एक और यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है हाई क्वालिटी स्टॉक। सही है, इसका शायद मैं नाम चेंज कर दूं, कुछ अच्छा नाम रखूँगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये बहुत छोटा सा चैनल है, बहुत ही छोटा सा चैनल है, और यहाँ पर भी मैंने जो है वीडियोस अपलोड करना स्टार्ट कर दिए हैं। अगर आप देखना चाहते हो तो यहाँ पर भी जाके देख सकते हो। लगभग 9 घंटे पहले, ठीक 9 घंटे पहले यहाँ पर मैंने एक ऐसा वीडियो डाला था, यहाँ देख सकते हैं एक ऐसी कंपनी जहाँ नींद में भी पैसा, यहाँ देख सकते हैं लगा दो तो प्रॉफिट ही होगा, मात्र एक शेयर खरीदना शुरू कर सकते हो। ऐसे ऐसे वीडियो आपको बता के बताए जाते हैं जहाँ पर देख सकते हैं फोर्टी रुपीज़ का स्टॉक में आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिला। आपने वॉरेन बफेट के बारे में सुना है, उनको कभी भी लॉस नहीं हुआ। क्यों लॉस नहीं हुआ? क्योंकि वो मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेके चलते हैं, अपने पास मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेके चलते हैं। मार्जिन ऑफ सेफ्टी का मतलब मैं आपको समझा देता हूँ। देखो भाई, ये एक पूल है, पुल है, यहाँ से आपको जाना है, सही है। अब जो भी इंजीनियर या जो भी कॉन्ट्रैक्टर ये कॉन्टैक्ट करता है कि भाई देखो ये पुल मुझे एक बनाना है या एक ब्रिज बनाना है मुझे किसी तरीके से, तो मान लेते हैं भाई, सही है। अब उसने बोला कि भाई देखो, या उसने एस्टिमेट किया, अंदाजा लगाया कि इस पुल पे मतलब कितने बड़े बड़े व्हीकल्स, जो हेवी व्हीकल्स है वो पार हो सकते हैं। उसने बोला भाई चलो एक टन, मैक्सिमम एक टन हो गया, मान लेते हैं मैक्सिमम एक टन, लेकिन वो पता है एक टन का बेयर करने वाला पुल नहीं बनाएगा, वो दो टन का कैपेसिटी वाला पुल बनाएगा। हाँ, कि भले इन केस अगर कुछ हो जाए इमरजेंसी में तो लिखा रहेगा वन टन, लेकिन जा सकता है इससे ज़्यादा भी। भाई जो, जो भी व्हीकल जा रही है आप थोड़ी ना उसका वेट कर रहे हो, नहीं कर रहे हो ना, तो थोड़ा ऊपर नीचे भी होता है, सही है, होता है, लोगों को समझा नहीं सकते। इसलिए इंजीनियर क्या करते हैं, दो टन यहाँ पर जो इतना बड़ा वेट को यहाँ पर आप लेके जा सकते हो। इंजीनियर ने यहाँ पर क्या किया कि भाई दो टन का बनाया और बताया कि भाई एक ही टन का है। इससे क्या होता है कि मार्जिन ऑफ सेफ्टी अपने पास हो जाती है। तो ये सभी लोग अपने लाइफ में इंप्लीमेंट तो करते हैं, लेकिन स्टॉक मार्केट को पता नहीं क्यों भूल जाते हैं। तो मैं डिस्कस कर रहा हूँ भाई बजाज फाइनेंस के बारे में। हाल-, हालांकि देखो यस्टरडे ही इसके क्वार्टर रिजल्ट के बारे में अनाउंसमेंट हुआ था यस्टरडे ही, मैंने रिजल्ट आया शाम को दो बार इसको वीडियो बनाया, सोचो मतलब दो बार वीडियो बना दिया कंटिन्यू। अब देखो भाई फोकस तो करना पड़ेगा ना, कंटिन्यू फोकस तो करना है। देखो प्रॉफिट चाहिए तो आपको, देखो बोलते हैं ना कि बूंद बूंद से पत्थर भी टूट जाता है, टूट जाता है कि भाई बूंद बूंद से पत्थर भी टूट जाता है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि भाई आप भी, आपको भी तो एक ही स्टॉक पे बार बार फोकस करना चाहिए ना। लगभग 42% के हिसाब से ये कंपनी ने ईयर ऑन ईयर परफॉर्म किया, ईयर ऑन ईयर, सही है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। अगर ये देखोगे तो लगभग मैंने आपको बोला था सुबह में ही कि लगभग ये 5000 के लेवल को तोड़ तो देगा, उसमें कोई शक नहीं है, लेकिन काफ़ी अच्छा मुनाफा भी देने की कोशिश करेगा। लगभग अगर देखोगे तो केवल पाँच दिन में इसने जो है लगभग फिफ्टीन परसेंट का रिटर्न दे दिखाया और सिक्स मंथ में देखोगे तो ये स्टॉक लगभग सिक्स थाउजेंड का था और यहाँ से गिर के लगभग काफ़ी नीचे आ चुका था ये स्टॉक, काफ़ी हद से ज़्यादा ये नीचे आ चुका था, देख सकते हैं 21% तक ये नीचे आ चुका था। अब देखो ये बाउंस बैक मारना ये स्टार्ट कर दिया। भाई इसका जो असेट क्वालिटी है ना ये बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, अपने आप को स्टेबल किया है बजाज फाइनेंस ने ऐसी पेंडेमिक में। देखो भाई जब कोविड का सिचुएशन ऐसा चल रहा हो ना तो बजाज फाइनेंस जैसे स्टॉक बहुत ज़्यादा टूटते हैं, लेकिन आज के डेट में जो यहाँ पर आपको जंप देखने को मिला, इसके पीछे का जो रीज़न छुपा हुआ था वो था इसका केवल क्वार्टर रिजल्ट। लेकिन क्वार्टर रिजल्ट समझा करो, ये केवल मार्च तक ही आपको बताया जा रहा और केवल रिजल्ट की वजह से यहाँ पर आपको जंप देखने को मिला। अभी जो परिस्थिति चल रही है, अभी जो सिचुएशन चल रहा है, तो मैं आपको पहले बता देता हूं, नेक्स्ट क्वार्टर में जो नेक्स्ट क्वार्टर आने वाला है वहां पर आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है और थोड़ा बहुत वीकनेस देखने को मिल सकता है। देखो कंपनी के पास जैसा रेवेन्यू होता है ना उसी तरीके से स्टॉक का प्राइस भी भागता है, समझने की कोशिश करेंगे। देखो अगर आपके पास 10 कंपनी है, देखो अब होता क्या सब्जी मंडी में क्या होता है भाई, 10 लोग बेचने वाले होते हैं, 10 लोग बेचने वाले होते हैं। अब क्या होता है, आप अपने खुद के पेरेंट्स से पूछ सकते हैं भाई लेने के लिए अगर वो चाहे तो वेजिटेबल यहाँ पर भी ले सकते हैं और घर जा सकते हैं, लेकिन नहीं, वो ये देखते हैं कि भाई सबसे सस्ता कौन दे रहा है भाई, यही देखते हैं ना, ये देगा, ये देगा, ये देगा, कौन देगा, कौन देगा, उसी के पास ये जाने की कोशिश करते हैं। उसी तरीके से स्टॉक मार्केट में भी आपको देखना चाहिए कि भाई स्टॉक मार्केट में देखिए फाइनेंस वाले स्टॉक्स में भी देखोगे तो दस तर-, दस स्टॉक है, लेकिन ये 10 में से कौन सा स्टॉक सबसे ज़्यादा आपको हाई क्वालिटी अंडर वैल्यूड आपको जो है मैनेजमेंट वाला स्टॉक आपको दे रहा, वो स्टॉक खरीदने की कोशिश करो। अभी देखो ये लगभग मार्च में देखोगे, मार्च में देखोगे तो लगभग 2020 में इसका स्टॉक का प्राइस कितना था, 5000 था, 5000 था। लेकिन इसका, इसके पास जो ये बताया जा रहा है रेवेन्यू कितना था, तो लगभग 7200 के आसपास बताया जा रहा था। लेकिन जून में इसका रेवेन्यू गिर जाता है, कितना हो जाता है तो 6600 के आसपास हो जाता है। अब यहाँ पर क्या होता है कि स्टॉक का प्राइस भी गिर जाता है, काफ़ी ज़्यादा गिर जाता है, लेकिन स्टॉक का प्राइस काफ़ी ज़्यादा गिर जाता है, लगभग 2000 के आसपास गिर जाता है और रेवेन्यू में तो भाई उतनी बड़ी गिरावट देखने को मिली ही नहीं। इसीलिए मैंने क्या किया था कि बजाज फाइनेंस को 2000 पे पकड़ लिया था और मैंने आपको दिखाया भी कि मैंने पोर्टफोलियो में है, मैंने आपको दिखाया भी। देखो भाई मेरा काम है आपको प्रूफ दिखाना, अगर आपको बिलीफ ना हो तो सही है, तो मैंने आपको दिखाया था। उसके बाद देखो 6600 से 6500 हुआ, वीकनेस देखने को मिला, फिर थोड़ा सा ऊपर गया और देखो अभी आपको बताया जा रहा है, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है मार्च 2021 में यहाँ देख सकते हैं 6800 के आसपास है। मतलब ये तीनों लेवल को तोड़ के ये जो है ऊपर जाने की कोशिश किया, वो भी फर्स्ट है, फर्स्ट टाइम। अभी देखोगे ये कंपनी को मैं मतलब आंख बंद करके भी खरीदने के लिए क्यों तैयार रहता हूँ, देखो यहाँ पर अगर आप देखोगे ना तो इसका रेवेन्यू इतना, ये रेवेन्यू कमाता नहीं, ये कंपनी इतना ज़्यादा प्रॉफिट करती है ना, शायद ही कोई करता होगा निफ्टी में, मुझे ऐसा लगता है। 2016 में देखो केवल 7000 के आसपास बताया जा रहा, 17 में देखो 9000, 10000 हो गया भाई डायरेक्ट। फिर 18 में देखो 1000 से भी पार हो गया, 13 के आसपास हो गया। यहाँ पर देख सकते हैं 18 के आसपास। और अभी का हाल फिलहाल में अगर आप देखोगे 2020 में आपको बताया जा रहा है, यहाँ खुद ही देख सकते हैं 2600। मतलब ये जो है ना एक, ये एक ऐसा प्लेन है जो बहुत कम वक्त में जो है यहाँ पर देख सकते हैं टेक ऑफ करने के लिए तैयार होता है, देख सकते हो बहुत कम वक्त में। देखो टेक ऑफ और जो लैंड होता है वो टोटली डिफरेंट होता। अभी देखोगे एयरप्लेन को जाने के लिए बहुत लंबा एरिया की जरूरत पड़ती है, बहुत लंबा, और जाते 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 ऐसे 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 उड़ना स्टार्ट करता है, है कि नहीं है? तो लेकिन ये बहुत कम एरिया में ही अपने आप को जो है आसमान में लेके चले जाता है ये चीज़। और यहाँ पर देखोगे तो आपको साफ साफ बताया जा रहा है। देखिए अभी बहुत सारे लोगों ने कमेंट करना स्टार्ट किया, यहाँ पर देख सकते हैं कि sir thank you lot for you, सही है। Today I made eight percent profit in Bajaj Finance. यहाँ पर देख सकते हैं 14 शेयर, भाई जितना कैपेसिटी है उतना ही कर दो। लगभग एक घंटे पहले ये कमेंट आया जहाँ पर मैंने साफ साफ इस वीडियो में लिखा कल सुबह होते ही पहले शेयर का यहाँ क्या लिखा है, पहले शेयर का यहाँ देख सकते हैं लपक लेना, सही है। और देख, देख सकते हैं गर्दा क्वार्टर फोर का जो प्रॉफिट हुआ है वो बहुत सही हुआ है, आप खुद ही देख लो। कल सुबह होते ही सबसे पहले शेयर को लपक लेना क्योंकि इसका क्वार्टर रिजल्ट की वजह से। और फिर अगर आप यहाँ पर देखोगे तो लगभग अगर मैं ये वीडियो को प्ले करके दिखाऊं, ये रहा, ये देखो,
अब दूसरा जो स्टॉक रहेगा भाई बजाज फाइनेंस। बजाज फाइनेंस में हम क्यों फोकस करेंगे, देखिए।
देखो इसका रिजल्ट की वजह से तो लगभग कल भी ये 3% के तेज़ी में था और मैंने आपको रीज़न भी बताया था। तो मैं क्या करूँगा कि ये आपको बता दूंगा, सही है। इसी से देखो आपको कुछ नहीं, बस perfect view of market search मारना। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखोगे सुबह सुबह में ये आपने आ गया, आ, देखो ये आप आ गए कहाँ पर, तो मेरे चैनल पे आ गए। यहाँ पर आपको वीडियो में जाना है, वीडियो में जाने के बाद देखो भाई आपको बताने की जरूरत नहीं, सब आपके सामने है। यहाँ पर देखो तो लगभग कितना, तो 9 आवर अगो। देखो समझने की कोशिश करो, यहाँ पर मैं आपको कुछ थोड़ा यूनिक बताने वाला हूँ। देखो आपने सुना होगा ना कभी कभी कि आपको कभी कभी ऐसा भी होता है ना, ये सरप्राइज, सरप्राइज मिलता ना कभी कभी, वही चीज़ यहाँ पर आपको देने की कोशिश किया था। लगभग 9 घंटे पहले मैंने ये वीडियो बनाया था, साफ साफ क्या, क्या लिखा है, छब्बीस रुपये के शेयर में सिंगापुर गवर्नमेंट ने खरीदा है सोलह करोड़, सोलह लाख शेयर के आसपास, सही है। अब यहाँ इस वीडियो को अगर आप प्ले करोगे, ये आपने प्ले कर लिया, अब यहाँ पर देखोगे देख सकते हैं, देखो तो मैंने बनाया किस चीज़ का वीडियो, और जब वीडियो देखो, जब वीडियो ये खत्म होने लगा, देखो वीडियो जब यहाँ तक पहुँच गया, यहाँ तक देखोगे सही से एक मिनट, वीडियो जब यहाँ तक पहुँच गया देखो, तो मैंने वीडियो को लास्ट में मैंने आपको बताया बजाज फाइनेंस के बारे में मॉर्निंग के टाइम में भी।
हे गाइस देखो आज मैं आपको बताने ऐसा कभी नहीं होता कि माहौल खराब।
देखो यहाँ पर आपको टाइम देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप देखोगे टाइम देखने को मिलेगा, देखो 8:20 हो रहा, यहाँ पर देखो ध्यान से आपको 8:20 हो रहा, सही है। तो मैंने बनाया किसी और चीज़ का वीडियो, लेकिन आपको उसके वीडियो के अंदर में भी मैंने आपको बताने की कोशिश की। तो ये क्या था भाई, देखो अगर आपको पता है कि कौन से वेदर में अपने प्लेन को किस तरीके से हैंडल करना है, तो मैं, मैं बोलूँगा भाई आप किसी स्ट्रेंजर पर्सन से या अपने घर के पिछवाड़े वाले लोगों से आप नॉलेज लेने की कोशिश ना करें। सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है पायलट के पास, तो आप उनसे पूछने की कोशिश करें, वो आपको सही तरीके से जानकारी देंगे कि जब प्लेन, जब भी प्लेन में इमरजेंसी होता है, किसी भी तरीके का आपको प्रॉब्लम देखने को मिलता है या एक इंजन खराब हो जाता है, उसमें दो इंजन होते हैं, एक इंजन से भी जा सकते हैं, सही है। तो जब एक इंजन खराब होता है तो वैसे सिचुएशन में अपने आप को कैसे मेंटेन करना चाहिए और कैसे वेदर अगर चेंज होता है तो हमें अगर दिखाई ना दे तो कैसे मेंटेन करना चाहिए, तो भाई ये आपको पायलट बताएगा, ना कि आपको कोई मान लीजिए कि आपको कोई भी इंजीनियर बता देगा, कोई भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर बता देगा, ये कोई भी किसी तरीके का लोग नहीं बता सकते। सब चीज़ का एक एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस होता है। और ये बहुत ही अच्छा स्टॉक है। अगर आप लंबे समय के लिए अच्छा खासा पैसा लगाना चाहते हो तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि पायलट की तरह बनो, स्टॉक मार्केट का पायलट बनने की कोशिश करो, समझो किस सिचुएशन में स्टॉक कैसे भाग सकता है। आपको दिखाया ना मैंने, लगभग तीन से चार बार मैंने आपको दिखा दिया पोर्टफोलियो में कि लगभग ये स्टॉक दो हज़ार रुपये मैंने खरीदा इस प्राइस पे, जब पूरी दुनिया भाग रही थी तब, और मैंने आपको भी बोला था। सोचो, तो जब भी स्टॉक भागने वाला होता तो मैं आपको बता ही देता हूँ एक दिन पहले। और अगर आप इसी तरीके से बड़ा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और एक अच्छा खासा पोर्टफोलियो क्रिएट करना चाहते हैं जहां पर आप बड़ा पैसा बना सको और जिसमें रिस्क बहुत कम हो, बहुत कम रिस्क और डर नाम की चीज़ देखने को ना मिले, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आपको यहाँ पर बताया जा सकता है नॉलेजेबल पेड पोर्टफोलियो। क्या नॉलेजेबल पेड पोर्टफोलियो, जहाँ पर आप बड़ा, बड़ा पैसा बना सकते हैं, कोई टेंशन की बात नहीं। लेकिन ये क्या है, नॉलेजेबल पेड है, सही है, फ्री में आपको देखने को नहीं मिलता है भाई, ये नॉलेजेबल पेड पोर्टफोलियो है। तो ऊपर में जो नंबर आपको देखने को मिला है यहाँ पर देख सकते हैं भाई, ये कौन सा नंबर है, ये केवल कॉन्टैक्ट नंबर है। एक बार मिस कॉल दीजिए, आपको कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा। अगर नहीं किया गया तो नीचे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर आप एक और व्हाट्सअप कर दीजिए, यहाँ से आपको कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा। लेकिन नीचे वाले नंबर पर कॉल नहीं करना, ध्यान से थोड़ा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो। देख सकते हो नंबर वन स्टॉक ब्रोकरेज आपको देखने को मिल रहा है। मेरे हिसाब से आपको डीमेट अकाउंट वहां ओपन करना चाहिए जहां पर आपको सेफ्टी वगैरह देखने को मिले, जैसे एंजल हो गया, जीरोधा हो गया, यहाँ पर आप और आपका पैसा सेफ होता है। किसी अनजान जगह पर डीमेट अकाउंट ओपन ना करें तो हो सकता है कि आपके साथ फ्रॉड हो जाए, जैसे कार्वी ब्रोकरेज ने सारा डीमेट अकाउंट और पैसा लेके भाग गया था। यहाँ एंजल देखोगे तो भाई यहाँ पर आप N S N S C, B S C, mutual fund सभी कुछ खरीद सकते हो, इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। और जो चार्जेस है डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह देखने को मिलता है, सही है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर ही सकते हैं। और स्टार्टिंग में भी आपको डिस्क्लेमर दिया जाता है और एंड में भी आपको बताया जाता है कि भाई एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद का भी रिसर्च करो तो ज़्यादा बेटर आपको रहेगा, किसी को ब्लाइंडली बिलीव ना करो।